नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आपका मेरे चैनल पर। पुस्तक समीक्षा कार्यक्रम में आज मैं लाई हूँ लघु कथा संकलन। जी दोस्तों, इसका नाम है घरों को ढोते लोग। आप देख सकते हैं और इसके संपादक हैं सुरेश सौरभ जी। तो यह एक लघु कथा संकलन है, पेपर बैग में 2024 में प्रकाशित हुआ है। समृद्ध पब्लिकेशन दिल्ली से आया है, मूल्य मात्र दो सौ पैंतालीस रुपये, पृष्ठ चौरानवे। परिचय देना चाहूँगी सौरभ जी का। लखीमपुर खीरी उत्तर प्रदेश निवासी है। इन्होंने बीए किया है संस्कृत में और बीकॉम किया है, एमए हिंदी किया है और यूजीसी नेट पास किया इन्होंने। उपन्यास, लघु कथा, हास्य व्यंग, कविता, बाल कहानी और संपादन, ये इनकी विधाएं हैं। नौ पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी हैं और लघु कथाएं इनकी अनुदित हो चुकी है कई भाषाओं में, अनेक सम्मान मिल चुके हैं। इस समय ये स्वतंत्र लेखन करते हैं और पत्रकारिता करते हैं। और इस पुस्तक की भूमिका लिखी है सुधा जुगरान जी, देहरादून से हैं ये। इन्होंने लिखा है कि सभी वर्गों के जीवन का लेखा जोखा करती हैं ये लघु कथाएं। इन्होंने बहुत अच्छी बात कही है लघु कथा के बारे में कि लघु कथा एक छोटी कहानी नहीं है, यह कहानी का संक्षिप्त रूप भी नहीं है। यह विधा अपने एकांगी स्वरूप में किसी भी एक विषय, एक घटना या क्षण पर आधारित होती है। इन्होंने कहा है कि इसमें चौंसठ लघु कथाकारों का यह संग्रह जो है लाजवाब है। लघु कथाएं हर वर्ग व प्रत्येक क्षेत्र में शोषित वंचित लोगों की बात बहुत शिद्दत से करती हैं। और आत्मकथा की, आत्मकथ्य की बात करें तो सुरेश जी ने इसके बारे में कहा है कि मजदूर किसानों की तमाम दुश्वारियों को देखने का, महसूस करने का कुछ मौका मिलता रहा। लिहाजा मेरी लघु कथाएं गरीब गुरबों मजदूरों का दुख दर्द व उनकी समस्याएं कब बुनने लगती हैं, यह मुझे दिल का एहसास नहीं रहता। तो दोस्तों, अब मैं बात करूंगी लघु कथाओं की समीक्षा के बारे में। इसमें चौंसठ लघु कथाकारों की इकहत्तर लघु कथाएं, यानी कुछ लोगों की दो दो लघु कथाएं शामिल हैं। किसानों, मजदूरों, कामगारों, कामवाली बाई पर केंद्रित हैं। उनके जीवन में ताका झांकी करती हैं ये लघु कथाएं। उनकी समस्याएं, सोच, स्वप्नों पर खूब कलम चलाई है लघु कथाकारों ने। इसका उद्देश्य यही है कि अन्य वर्ग हाशिए पर पड़े इस वर्ग की मजबूरी, दर्द, संघर्ष को समझकर संवेदना का तंतु पकड़कर सहयोग का हाथ आगे बढ़ाए।
ये लोग अपने घर की जिम्मेदारियों का बोझ तो अपने कांधे पर लादे होते हैं और साथ ही संपन्न वर्ग के बाशिंदों की भी जिम्मेदारियों का कुछ भाग अपने कांधों पर लाद कर आजीविका कमाते हैं। यदि ये लोग न हों तो समाज का ढांचा डगमगा जाए। दोस्तों, विदेशों में श्रम बहुत महँगा है, लोग अपना काम खुद करते हैं, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है। इस वर्ग को सम्मान की दरकार है और संवेदना भी चाहते हैं ये लोग। उम्मीद है कि इन लघु कथाओं को पढ़कर समाज की सोच में सकारात्मक परिवर्तन आएगा। इसके लिए सभी लघु कथाकार और संपादक बधाई के पात्र हैं। सभी लघु कथाओं के अंत मार, मारक हैं, स्वदेशी लघु कथाएँ हैं, आकार की दृष्टि से भी उचित हैं और इसमें सेफ्टी टैंक साफ करने वाला, मजदूर, किसान, हेल्पर, रिक्शा चालक, दैनिक वेतन भोगी, सेल्स गर्ल, पंचर बनाने वाला, भिखारन, सफाई कर्मी, सामान बेचने वाला लड़का, ये सभी पात्र हैं, ये केंद्र बिंदु हैं जिन पर ये लघु कथाएँ आधारित हैं। तो दोस्तों, अब मैं लघु कथाकारों के नाम पढ़ देती हूँ और इन सब के बारे में बता पाना संभव नहीं होगा इतने कम समय में, तो मैं फटाफट आपके समक्ष नाम पढ़ती हूँ लघु कथाकारों के। Doctor Mithilesh Dixit, Yashodhara Bhatnagar, Rashmi Lehar, doctor Lata Agarwal Tulja, Arvind Sonkar Asar, Meera Jain, Rashmi Chaudhary, Rameshwar Kamboj, Himanshu, Prerna Gupta, Manveen Kaur Pahwa, Martin John, Sarika Bhushan, doctor Alka Agarwal, Minni Mishra, Madhu Jain, Indrajeet Kaushik, Pawan Jain, doctor Ram Kumar Ghotad, Anju Nigam, Poonam Katriyar, Asha Ganga Pramod Shridorkar, doctor Pradeep Upadhyay, Manorama Pant, Avinash Agnihotri, Rekha Saxena, Savita Mishra Akshaja, Ratan Chand Ratnesh, Harish Kumar Amit, Rajendra Verma, Vijayanand Vijay, Neeru Mittal Neer, doctor Anju Dua Gemini यानी मैं, सरोज बाला सोनी, गुलजार हुसैन, ज्योति जैन, संतोष सुपेकर, गोविंद भारद्वाज, कनक हरलाल का, Seva Sadan Prasad, Sharafat Ali Khan, Narendra Kaur Chhabra, doctor Anjana Anil, Neena Mandilwar, Sudha Bhargav, Rashid Gauri, doctor Chandresh Kumar Chhatlani, Sukesh Sahni, Archana Rai, Alok Chopra, Kalpana Bhatt, Har Bhagwan Chawla, Sunita Mishra, doctor Sushma Sengar, Siddheshwar Chitragupta, Rajendra Purohit, professor Ranjodh Singh, Aditya Kansal, doctor Satyavir Manav, Yograj Prabhakar, Ramesh Chandra Sharma, Balram Agarwal, Jagdish Rai Kulariya और सुरेश सौरभ। तो दोस्तों, आपने देख लिया कि ये लघु कथाकार हैं, इनकी लघु कथाएँ बहुत अच्छी हैं और आप अवश्य किताब खरीद कर पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों, अब मैं आपको अपनी लघु कथा सुनाऊँगी और साथ में सुरेश जी की। मेरी लघु कथा का शीर्षक है गुनाह। वे ट्रेन में बैठी हँसी मज़ाक करती बतिया रही थी। इतने में साथ बैठी महिला ने अपने दिल का दल, दर्द, दिल का दर्द बयान किया। भौजी, क्या बताऊँ, मैं बहुत परेशान हूँ। मेन बाज़ार की नामी दुकान में सेल्स गर्ल हूँ। वेतन है आठ हज़ार रुपये मासिक। सुबह ग्यारह से रात आठ बजे तक वहाँ काम करती हूँ। अब कल ही की बात है। एक अमीर औरत आई, मुझसे अनारकली सूट मांगा, मैंने दिखा दिया। फिर कुर्ती मांगी, मैंने वह भी दिखाई। उसके बाद वह अनारकली सूट और कुर्ती लेकर ट्राई रूम में चली गई। वहाँ से लगभग बीस मिनट बाद आई, मेरे सामने दोनों रख दी और चली गई। पता नहीं मेरा ध्यान कहाँ था। उसके जाने के बाद पता चला कि वह आठ हज़ार पाँच सौ चौदह रुपये वाली कुर्ती गायब थी। मेरे होश उड़ गए। मैंने मालिक को बताया। वीडियो फुटेज देखी गई, साबित हो गया कि चोरी उस महिला ने ही की थी। इतने पर भी मालिक ने कहा, गलती तुम्हारी है, तुम्हारा ध्यान इधर उधर भटका, तभी उसने ऐसा किया। इस महीने का वेतन तुम्हें नहीं मिलेगा। बताते बताते वह सुबक गई। सबने उसे चुप कराया। फिर थोड़ा चुप हुई, फिर उसने कहा कि उस औरत ने ट्राई रूम में जाकर बार कोड को ज़रूर कुछ छेड़ा होगा, तभी उसके बाहर जाने के बावजूद मशीन नहीं बोली। मैंने उसे बहुत बददुआएँ दी। मेरा पति कुछ कमाता धमाता नहीं, बस शराब पीकर घर में पड़ा रहता है। मैं जैसे तैसे नौकरी करके बच्चे पाल रही हूँ। अब छोटे वाले को किताबें दिलवानी थी, सोचा था तनख्वाह मिलेगी तो दिला दूँगी, अब क्या करूँगी। उसकी आँखों से आंसुओं की धाराएँ बहने लगी। सबने उसे चुप कराया और कहा, तुम आज जाकर मालिक से कहना कि माना तुमसे गलती हुई, तुम अपनी ड्यूटी निभाने में चूक गई, पर गुनाह तो उस औरत ने किया है, उसकी फोटो पुलिस में दे दो, फिर तुम्हारी पूरी तनख्वाह ना काटी जाए। तुम अपने इन आंसुओं को वहां के लिए बचा कर रखो और चिंता मत करो, तुम्हारे बच्चे की किताबों का इंतजाम हमारे जिम्मे। अब वह कुछ कुछ आश्वस्त हुई। फिर पूनम जी बोली, एक और महिला थी, बोली, एक बात बताओ, तुम इतनी लंबी मांग क्यों भरती हो? क्या उस सुहाग के लिए जो अपना फर्ज नहीं निभाता? बोलो बोलो, क्या उसके लिए? यह सुनते ही वह रो पड़ी। यह सुनते ही दोस्तों वह रो पड़ी। तो आप समझ ही गए होंगे कि इस लघु कथा का उद्देश्य क्या है कि एक तो अमीर औरत जो करती चोरी है और उसका खामियाजा भुगतना पड़ता है एक सेल्स गर्ल को, और दूसरी बात उसका पति कुछ कमाता धमाता नहीं, उसके बावजूद वह पति के नाम की मांग भरती है। तो दोस्तों अब मैं बात करती हूँ सुरेश सौरभ जी जो इस संकलन के संपादक हैं, उनकी एक लघु कथा देखिएगा, हींगवटी।
मैं बेसब्री से अपनी बस का इंतज़ार कर रहा था। ले लो साहब, हींगवटी ले लो। नीचे देखा, करीब आठ नौ साल का लड़का चिरोरी कर रहा था। ले लो साहब सिर्फ़ दस रुपए की है। अरे भाई, नहीं चाहिए। चकर मकर गर्दन घुमाते अपनी बस को चीन्हने लगा। ले लो साहब। अरे यार, नहीं चाहिए, दिमाग मत खाओ। साहब, बस दस रुपए की तो है, ले लो साहब। साहब, भीख तो नहीं मांग रहा। स्तब्ध हो गया एकदम। भीख तो नहीं मांग रहा। यह वाक्य हृदय को भेद गया। बस का ध्यान विस्मृत हो गया। उस, उसकी छोटी डिब्बी उसने हाथ में ली, हिलाया डुलाया। अरे पाँच की दे दो यार, मजाकिया लहजे में बोला। नहीं साहब, सात की तो हमें पड़ी है। अच्छा अच्छा ठीक है, लो पकड़ो। जेब से दस का नोट निकाल कर उसे थमा दिया और उस बच्चे की मटमैली आँखों में खुशी तैर गई। कंधे पर झोला लटकाए लड़का चिल्लाते हुए जा रहा था, हींगवटी हींगवटी। हींगवटी की डिबिया मेरे साथ इठलाते हुए सफ़र पर निकल चुकी थी। तो दोस्तों, आपने सुना कि इस लघु कथा का क्या उद्देश्य था कि सच में इतनी छोटी छोटी चीज़ें हम अगर खरीदते हैं तो जो बेचता है बच्चा, देखा आपने कितना खुश हो जाता है, वो अपनी गृहस्थी का बोझ अपने कांधों पर ला दे। तो धन्यवाद दोस्तों, आप भी इस पुस्तक को खरीद कर पढ़िए, अपने मित्रों को भी उपहार दे सकते हैं। शुक्रिया दोस्तों, फिर मिलेंगे अगली कड़ी के साथ, तब तक मुझे आज्ञा देश। धन्यवाद।